नमस्कार, City Post live में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रियंका पटेल और अब नजर डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। अस्थायी जमानत की अवधि बढ़ाने से झारखंड हाई कोर्ट के इनकार के बाद अब बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव आज रांची पहुंचेंगे और कल सीबीआई की अदालत में उन्हें पेश किया जाएगा। अस्पताल सूत्रों का कहना है कि लालू यादव की हालत अच्छी नहीं है। इधर झारखंड हाई कोर्ट से आए आदेश के बाद लालू के करीबी लोगों का कहना है कि आदेश की कॉपी मिलने के बाद ही वह अस्पताल की रिपोर्ट्स के आधार पर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और मांग करेंगे कि उन्हें अस्पताल में ही बंदी रखा जाए ताकि उनका इलाज यहां हो सके। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के खिलाफ मुजफ्फरपुर कोर्ट में दायर मानहानि के मुकदमे पर आज सुनवाई होगी। बिहार सरकार के नगर विकास मंत्री सुरेश शर्मा के उनके खिलाफ मुजफ्फरपुर कोर्ट में मानहानि का मुकदमा दायर किया है। गौरतलब है कि अपना नाम मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड में घसीटे जाने को लेकर सुरेश शर्मा द्वारा यह मुकदमा दायर किया गया था। बता दें कि मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड के अभियुक्त ब्रजेश ठाकुर के साथ सुरेश शर्मा के संबंध होने का आरोप लगाते हुए तेजस्वी यादव उनसे इस्तीफे की मांग कर रहे थे। समस्तीपुर जिले में उजियारपुर थाना क्षेत्र के लखनी महेश पट्टी गांव में गणेश कुमार नामक एक 20 वर्ष के युवक को रात्रि में अपराधियों ने गोली मार, मार दिया और फरार हो गए। घायल युवक को समस्तीपुर सदर अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया, जहां उसकी स्थिति को देखते हुए डॉक्टरों ने उसे पीएमसीएच रेफर कर दिया। वहीं घायल युवक ने अरविंद महतो और धर्मेंद्र महतो का नाम बताया है। सीतामढ़ी कोर्ट में पेशी के लिए लाए गए संतोष झा पर ताबड़तोड़ फायरिंग के बाद भाग रहे एक अपराधी विकास ठाकुर को पुलिस ने पकड़ने का दावा किया है। पटना स्थित पुलिस मुख्यालय में additional director general S K Singhal ने बताया कि विकास ने संतोष झा पर पॉइंट थ्री एम एम पिस्टल से फायर करने की बात कबूली है। हालांकि उसके साथ दो और लोगों के होने की बात सामने आई है, पर वो गिरफ्त से बाहर है। वहीं पटना के मसौढ़ी में आपसी वर्चस्व को लेकर दो गुटों में हिंसक झड़प और फायरिंग हुई। फायरिंग की इस घटना में दो लोगों को गोली लगने की सूचना है। साथ ही मौके पर पहुंचे पुलिस वाले भी गंभीर रूप से जख्मी बताए जाते हैं। मामला मसौढ़ी थाना के रहमतगंज इलाके से जुड़ा है, जहां मंगलवार को हुई इस घटना के बाद से इलाके में तनाव की स्थिति बनी हुई है। बिहार के मुजफ्फरपुर में अपराधियों ने एक पुलिसकर्मी को गोली मार दी। घटना जिले के ब्रह्मपुर थाना के चांदनी चौकी है, जहां देर रात कुछ बदमाशों ने इस घटना को अंजाम दिया। जिस पुलिसकर्मी को गोली मारी गई वो राज्य के पूर्व मंत्री और हम नेता अजीत कुमार का बॉडीगार्ड बताया जाता है। गोली से घायल हुए सिपाही को तुरंत निकट के अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां सिपाही की हालत नाजुक बनी हुई है। खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए आप लॉगिन कीजिए City Post live dot com पर।